हेलो दोस्तों दोस्तों आज बात करने जा रहा हूं दोस्तों, महापुरुषों की जो समाधि स्थल होती है उसे एक विशेष नाम से जाना जाता है। जैसे कि आपने लाल घाट का नाम सुना होगा और इसके अलावा भी बहुत सारी जो शक्ति स्थल है, शांतिवन है, ऐसे बहुत सारे आपने नाम सुने होंगे दोस्तों। विजय घाट, किसान घाट, शांतिवन, ये सभी नाम एक प्रसिद्ध जो व्यक्ति थे दोस्तों हमारे देश में, जिन्हें हम बोलते हैं महापुरुष, उनकी समाधि स्थल को एक विशेष नाम से जाना जाता है। तो ऐसे देश के अंदर दोस्तों कितने समाधि स्थल है? बारह समाधि स्थल है। तो उनके नाम बताऊंगा कि इसे जो समाधि है उसे किस नाम से जाना जाता है और ये किसकी समाधि है। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो के साथ, और इसमें एक ट्रिक भी बताऊंगा जिसको आप जिसको आप अगर आप याद करते हो तो बारह के बारह समाधि स्थल आपको याद हो जाएंगे। और एग्जाम में अगर जीके का ये क्वेश्चन आएगा तो आप उसे डेफिनेटली कर, कर पाओगे दोस्तों। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, एकता स्थल है दोस्तों वो ज्ञानी जैल सिंह की समाधि है। नेक्स्ट है शक्ति स्थल है वो है इंदिरा गांधी की समाधि है। नेक्स्ट है समता स्थल है वो जगजीवन राम की समाधि है। नेक्स्ट है चेतरा भूमि है वो भीम अंबेडकर जी की समाधि है। नेक्स्ट है अभय घाट है वो मोरारजी देसाई की समाधि स्थल है। Then है वीरभूमि राजीव गांधी की समाधि है। Then किसान घाट वो है दोस्तों चौधरी चरण सिंह की समाधि स्थल है। नेक्स्ट बात करते हैं विजय घाट के बारे में, तो वो लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल है। Then बात करते हैं राजघाट के बारे में, तो वो महात्मा गांधी की समाधि स्थल है। नेक्स्ट है शांतिवन जो कि जवाहरलाल नेहरू की समाधि स्थल है। नेक्स्ट है नारायण घाट जो कि गुलजारी लाल नंदा की समाधि है। नेक्स्ट है महाप्रयाण घाट जो कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की समाधि स्थल है। तो इस प्रकार से दोस्तों समाधि स्थल, तो इसे याद करने की दोस्तों ट्रिक बताता हूँ दोस्तों। ये तो आपने पढ़ लिया कौन सी समाधि किसकी है। तो सब बात करते हैं दोस्तों जग में समता। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों एकता ज्ञानी, एकता ज्ञानी, इंदिरा शक्ति, जग में समता, क्षेत्र में भीम, अभय मोरा, राजीव वीर, किसान चौधरी, लाल विजय, आत्मा करे राज, जवाहर रहे शांत, गुल का नारा दे महाराज। ये सिंपली आपको अगर लाइन याद हो जाती है तो आपको सारे समाधि स्थलों के नाम भी याद हो जाएंगे। कैसे यूज करना है दोस्तों? एकता ज्ञानी मतलब एकता स्थल है वो दोस्तों ज्ञानी जैल सिंह की समाधि स्थल है। नेक्स्ट है इंदिरा शक्ति, इंदिरा शक्ति मतलब शक्ति स्थल है वो इंदिरा गांधी का समाधि स्थल है। Then है जग में समता, तो समता स्थल है वो जग जीवन राम का समाधि स्थल है। नेक्स्ट है चैत्र में भीम, तो चैत्र भूमि है वो बी आर अंबेडकर की समाधि स्थल है। नेक्स्ट है अभय मोरा, तो अभय मोरा बोले तो अभय घाट है वो है दोस्तों मोरारजी देसाई की समाधि स्थल है। नेक्स्ट है राजीव वीर, तो वो है वीर भूमि है दोस्तों वो राजीव गांधी का समाधि स्थल है। नेक्स्ट बात करते हैं किसान चौधरी, मतलब किसान घाट है वो चौधरी चरण सिंह का समाधि स्थल है। हम दोस्तों लाल विजय के बारे में, तो विजय घाट है दोस्तों वो लाल बहादुर शास्त्री का समाधि स्थल है। नेक्स्ट बात करा महात्मा करे राज, तो राजघाट है दोस्तों वो महात्मा गांधी का समाधि स्थल है। नेक्स्ट है जवाहर रहे शांत, तो शांतिवन है दोस्तों वो पंडित जवाहरलाल नेहरू का समाधि स्थल है। नेक्स्ट है गुल का नारा, मतलब नारायण घाट है वो गुलजारी लाल नंदा की समाधि स्थल है। नेक्स्ट है दे महाराज, मतलब महाप्रयाण घाट है दोस्तों वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का समाधि स्थल है। अगर दोस्तों आप इन लाइनों को याद कर लेते हो दोस्तों तो आपको सारे समाधि स्थल भी याद हो जाएंगे दोस्तों। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों।